अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे और बहुत खुश होंगे। तो आज जो मेरे पास ऑर्डर आया था, ये मुझे आया था कराची से। एक सिस्टर ने ऑर्डर किया था जिनको एक बकेट चाहिए थी। उन्होंने अपनी भाभी को भेजनी थी मुल्तान में। बेसिकली उन्होंने मुझसे दो से तीन दिन पहले कांटेक्ट किया था। उन्होंने अपनी भाभी को भेजनी थी बकेट और उन्होंने मुझे कहा था कि मैंने साथ केक बनवाना है।
केक
केक का डिज़ाइन उन्होंने मुझे सारा बता दिया था और सबसे पहले मैं गई थी गुलगश्त चैप्टर टू और एक दो और मैंने शॉप्स विज़िट की थी और मैंने उनको चीज़ें बता दी थी।
पर मैंने
यहाँ से बहुत कम चीज़ें परचेज़ की थी क्योंकि इनके रेट्स बहुत ज़्यादा हाई हैं, पर क्वालिटी इनकी बहुत अच्छी है। चैप्टर टू से मैं काफ़ी चीज़ें लेती भी हूँ और यहाँ पर जो ये चीज़ें पड़ी थी मतलब थर्टी टू हंड्रेड का ये था और इनको ये बहुत अच्छा लग रहा था, मुझे भी अच्छा लग रहा था, लेकिन इसकी बहुत ज़्यादा प्राइसेस बहुत ज़्यादा हाई थी। अच्छा, उसके अलावा मैंने यहाँ से बकेट ली थी चैप्टर टू से और मैंने ये जो जितने स्टेशनरी का सामान था ये लिया था, एक छोटा सा टेडी बियर लिया था, एक इन्वेलप लिया था पैसे डालने के लिए और बाकी मैंने यहाँ से जो जो चीज़ें परचेज़ की थी इसकी सारी फाइनल वीडियो मैंने लास्ट पे अटैच की है।
इन्होंने साथ
साथ केक बनवाया था उनको सरप्राइज़ करने के लिए और उस केक के लिए उन, इन्होंने डिज़ाइन भी सेलेक्ट खुद किया था और इन्होंने एक ये जो था ना कार्ड ये भी बनवाया था, मतलब ये एक ना लेटर टाइप था, पर इनको ये लेटर पसंद नहीं आया था। फिर बाद में मैंने चेंजिंग करके और जो था इनको प्रिंट करवा के निकलवा कर तो और बना के दिया। तो यहाँ पर मैं फॉन्डेंट की चीज़ें बना रही थी क्योंकि फॉन्डेंट को मैं इस वजह से थोड़ी देर पहले बना लेती हूँ ताकि दो तीन घंटों में ये सेट भी हो जाए और जब इसे हम केक के ऊपर लगाएं तो ये स्लिप ना हो। और यहाँ पर मैं केक का स्पंज बना रही थी जो कि मैंने तकरीबन 1.5 pounds के अंदर ना इसको बनाना था और फॉन्ड विद फॉन्डेंट। और यहाँ पर मैंने वन पाउंड का स्पंज बेक किया था चॉकलेट फ्लेवर में और चॉकलेट फज के अंदर ही मैंने वो बनाना था केक। मैंने यहाँ जितनी भी परचेजिंग की थी मैं इनको साथ साथ उसके लिस्ट भी सेंड करी थी और बिल्स भी सेंड करी थी। इन्होंने मुझे एडवांस पेमेंट भेजी थी कराची से और ये भेजना था मुझे दो दिन के बाद और ये केक मैं ऑन डे ही कर रही थी बेक जिस दिन मैंने भेजना था। और जो लोग पूछ रहे होते हैं कि क्रीम का, तो मैं विपी विप की क्रीम यूज़ करती हूँ और ये तीन से चार मिनट के अंदर सर्दियाँ तो जल्दी से ये विप हो जाती है, ओवर विप नहीं करना। अभी पिछले दिनों एक मेरे पास ऑर्डर था और मैंने जल्दी में ना बहुत ज़्यादा विप कर दी क्रीम। सर्दियाँ थी तो वो जो क्रीम थी ना वो बहुत ही ऊपर मेल्ट ही नहीं हो रही थी, लग ही नहीं रही थी वो बिल्कुल भी।
इन्होंने अपनी
भाभी को सरप्राइज़ दे देना था और इन्होंने बेस्ट विशेस का केक बनवाया था, उनके एग्ज़ाम्स चल रहे थे। ये थी फ़ाइनल शक्ल और इन्होंने कस्टमाइज्ड पैकिंग रखवाई थी और साथ इन्होंने बकेट के अंदर बहुत सारी आइटम्स रखवाई थी माशाल्लाह से।
बादाम के लिए कुछ मिल नहीं रहा था तो मेरे पास ये ज्वेलरी के कुछ बॉक्सेस थे, इसी के अंदर मैंने बादाम भेजे थे। अच्छा जो बकेट थी उसके अंदर गजरे थे, बुके था और बैलून्स थे। उसके अलावा यहाँ पर मैंने सारी जो है इसकी वीडियो भी लगाई हुई है, जिसके साथ एक केक भी था इनका और इसके अंदर एक पाउच था था, डायरी थी और लेटर था, स्टेशनरी की चीज़ें थी, मतलब काफ़ी सारी चीज़ों का इन्होंने एक बॉक्स रेडी करवाया था।
मग
और अगर आप लोग भी रेडी करवाना चाहते हैं तो आप मेरे इंस्टाग्राम पे जाके ऑर्डर दे सकते हैं। और इन्होंने चॉकलेट्स वगैरह भी बीच में ऐड करवाई थी और इस टोटल का मैंने सिक्सटी एट थाउजेंड चार्ज किया था विद डिलीवरी। और इन्होंने मुझे जो है वो ऑनलाइन पैसे जो थे वो पहले ट्रांसफ़र कर दिए थे एडवांस पेमेंट, क्योंकि जो आउट ऑफ सिटीज़ के ऑर्डर होते हैं परचेजिंग के लिए मैं एडवांस पेमेंट लेती हूँ। और यहाँ पर ये सारी चीज़ें रेडी हो गई थी। इसमें इन्होंने एलईडी लाइट्स भी लगवाई थी और ये तैयार होने के बाद ये सब कुछ बहुत अच्छा लग रहा था और उनको इतना पसंद आया।
राइडर
से कह के जिसका था ये ऑर्डर उनके हाथ में ही दिलवाया था और वो बहुत खुश हुई थी क्योंकि ये सरप्राइज़ बहुत अच्छा बन के रेडी हुआ था और उनको पसंद भी बहुत ज़्यादा आया था और उनकी मदर ने भी शुक्रिया के लिए मुझे कॉल की थी और मुझे बहुत अच्छा लगा। बाय the way अगर केक्स के बारे में कुछ भी आप पूछना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Thank you.